जी आएनू प्यारे विद्यार्थियों पंजाब स्टेट एड्यूकेशन बोर्ड दी छेमी जमाद दी अंग्रेजी दी किताब माई इंग्लिश कंपेनियन उस्दा लेसन नंबर नौ जिस्दा सिरलेख है दी काबुली वाला इस लेसन दी रीडिंग कंप और टांसलेशन असी कर चुके हैं फिर उसतो अगले वीडियो चे अक्टिविटी नंबर दो गीती है ते आओ इस वीडियो बेच आसी अक्टिविटी ज़ दो तिन चार पंज करिये एदा सिरलेख है अक्टिविटी जा रीडिंग और गॉम्प् करदाना तुसी उस वीडियो नूँ जेच रीडिंग और ट्रांस्लेशन की तीगे उन्हें चंगी तरह सुन ले वाएगा परे देविच नाल कुछ अंग्रेजी दी पाशा दे कुछ प्रेक्टिस अभ्यास लई और गल्ला मिने सो तुसी नोटबुक खोल लो ते पैन नाल ल जो 20 किताब च बनेया होया है मैं टेबल नहीं बनाया ठीक है you will see some words तुसी कुछ शबद वेखोगे with their meanings नाल उना दे मतलब दित्ते होय ने make one sentence of each word हर एक शबद दा एक एक वाक बनाओ ठीक है बच्चो सो कताब देविच शबद दितता है शबद दा मतलब दितता है ते उन्होंने गए खाली था चड़ी ये टेबल च ते ओ देविच उन्होंने क्या वाक बनाने ने ते मैं तो उन्हों एक एक वाक बनाके दस दितता है ते ओ वाक जड़े ने उन्हों मेरा आक Ind Memois देता है ताकि उन्होंने खैड़े आ या सके कि एन जड़ा sentence मैं बनाएने वाक ये टौड़ी किताब्स नहीं आगे ये यह बना के टोड़े समने पेश कर रहे हैं, तुसी अनुन बेशक नोट कर लो, पर जिमे में अगे भी ताकीद करदा होना, एना शब्दानू, एना वाकानू, सेध वाकान तो सेध लेके, प्रेड़ना लेके, तुसी आप भी कोई नवे वाक मनान दी, कोशिश करो, जतन करो, ताकी टोड़ा वी अभ्यास एना शब्दानू वर्तंदा होए, ठीके, सो आओ, पहला शब्दे बचो चैटिंग, ते वी न मतलब वर्ब, एक किरे आए, ते चैटिंग दा मतलब उनने टॉकिंग इना फ्रेंडली वे, और थाथ दोस्ताना लिहाज दे विच गल्लां बात आप करनी हों, बबकि एक बाउ, एक बौस दी गल्ल या मुलाजम दी गल्लनों, वसी चैटिंग नी कह सक दे, परवार से अबारा होए, या रिष्टे दाहरा में चोए, या दोस्ता में से उन्हों वसी चैटिंग करने हैं ठीके तो चैटिंग दा मतलब हुंदा है दोस्ताना लिहाज देविच दोस्ताना अंदाज देविच एक दुझे ना गल्ला बतना करनिया तो इदा मैं एवाक बनाया है दी टू फ्रेंड्स वर सिटिंग इन दी पार्क एंड चैटिंग मतलब है कि दो दोस्त पारे के विचे बैठे होए सी अते प्यार दियां मली दोस्तान दोस्ती दियां गल्ला बतना कर रहे सी चैटिंग कर रहे सी ठीके अब अगला शबद देखिए अगला शबद कन्वर्सेशन है अगा नाउन नाम एदा मतलब टॉक बिट्वीन पीपल अर्थात लोक का विचली गल बात ठीके चैटिंग दा मतलब है गल्ला बातां कर रहे सी कर रहे है टॉकिंग इना फ्रेंडली वे ओसी वर्ब किरिया कन्वर्सेशन है नाम नाउन गल बात सुएदा सिंटेंस मुझ आया दे हैडा लंग दी कन्वर्सेशन लंग दी मने अर्थात उना ने सियासत विच प्रिष्टाचार बारे बहुत लंबी गल बात कीती ठीक है अधा मतलब हो गया लंग दी मने लंबी गन्वर्सेशन मने गल बात लंग दी कन्वर्सेशन लंबी गल बात अबाउट किस बारे कुरॉप्शन प्रिष्टाचार बारे किते प्र अगल आ गया बच्चे ओ शबद लाइवली एग है अडजेक्टिव विशेशन अर्थाथ फुल अफ लाइफ उत्षापूरण जोश पूरण ठीके अपने पेंड दे मसले विच बड़ी उत्षाप वाली रुची ओ अपने पेंड दे मसलेयां विच बड़ी उत्षाप वाली रुची दिखूंदा है अगला शबद आगे बच्चो क्राइम एगा नाउन नाम एदा मतलब होंदा है गुना जुर्म जुर्म दे अपराद है तुन दस्षाप विच बड़ी उत्षाप वाली रुची दिखूंदा है क्या है पहले एन एक्ट एन एक्ट मैंने ओ कारवाई फॉर विच यू कैन वी पनिष्ट बाइल ओ कारवाई जेदे करके कनून राही तो अनू सजा दित्ती जा सकती है स्वेरा मतलब अनुने दा संटेंस बनाया टेकिंग लेना और गिविंग देना आ ब्राइब वड़ी रिश्वत इस आ क्राइम और थाथ वड़ी देना या वड़ी लेना एक गुना है ठीके जखूंदा छोटे शोटे संटेंस ने तुसी बना साकते ताहीं सानूं पता है उगे चलिए अगला गया बच्चेओ शबद सरी मणी बचों सी दस्चक के आए पेली वी आए शबद के एक्टिवीटी वन विच्विए जिकर की था सी उसी सेरी मनी सेटीकर ठीके शैरी मनी को बच्च और शैंस ए इन इंप्वाटेंट इंपोर्टेंट मैंने महत्व पू लास्ट मैंने पिछले वीक मैने हफता लास्ट वीक मैंने पिछले począt अवर स्कोल साटे स्कूल हैड आप्राइज इस्ट्रिबुशन सरी मनी पिछले आफ़ साटे स्कूल विच इनाम वंद समा समा रो सी किना सोख़ा देखो ना मैं स्कूल के विद्यार्थियान ना जोड़के संटेंस वना आता लास्ट वीक अवर स्कूल हैड़ा प्राईज प्राईज मने इनाम दिस्टिबूशन मने वंड प्राईज इनाम वंड शेरी मनी मने रसम पिछले हफते साधे स्कूल विच इनाम वंड समा रहो सी So easy, so simple तुसे भी बनाओ कोई ना कोई दा रहा है फिर आगया afford afford दा मतलब बंदा है बच्चेयो verb, we verb, किरया To have enough money to pay for something अर्थात कोई खर्चे दी पोँच वी चोना किसे चीज नू खरीदन दी समर्था रखनी इनुके इनने afford ठीके, so एदा मैंकी sentence बनाया है I opted, opt होंदा है बच्चे चोन करनी ते opted मैंने चोन किती I opted for a Chinese mobile phone मैं Chinese mobile phone खरीदन दी चोन किती because क्योंके I could not afford Apple क्योंकि मैं Apple दा फोन नहीं खरीद सकदा सी ठीके, so इस करके आपल दे चकरचनी पहना जाला, जे पैसे नहीं आगे ते फुकरापन नहीं दिखाना जे इमानदारी दी कमालो फिर एपल ले सकदेओ ने ते चैनिस phone नहीं कोई माड़े नहीं हुंते सो इस करके देखा देखी नहीं आपड़े नहीं देख पराई चोपड़ी ना तरसाए जीओ दुझे आल नहीं देखना उनने की पाया हुआ है हुद को केडरी गड़ी हैंगी हो की खा रहे हैं हाना हुद किनी तन खायते एक इनने खेतनै सारे मूर खाने कमने ना इना चीजम मचे रुची दिखानी चाही दिये ना ऐस सवाल पुछनें चाही देने ना इना गलनावल क्या हम देना कशीद आए आप्टेट व्र चानीज मोबाइल फोन मैं चानीज मोबाइल फोन खेड़ नू तरजी देटी because I could not afford एपल क्योंकि मैं एपल नहीं खेड़ी सगता सिसकर मैं चानीज फोन खेड़ी लें मेरी समर्था नहीं सी, मैं नहीं खरी दिया, बस, that's all, कहानी खतम हो गई, अब अग्ये चलिए, activity number 3, choose the correct option, आई देखो बच्छे, option जड़ा word है, आप्ट तो निकले है, उन्हीं मैं, आप्ट जूस कीता सी, आप्टिड, आप्ट मैंने उन्दा चोन करनी, आप्टिड मैंने चोन कीती, ते option दा मतलब उन्दा चोन, ठीके, choose the correct option, सही option नूँ चुनो, सही चोन नूँ चुनो, to answer the following questions, hate लिखे स्वालन ते जवाब देन लई, ठीके, उन्हीं ने तो उन्हीं दो तो जवाब देते ने, उन्हीं चोन एक गलत है, एक सही है, ते जे असी लेसन पड़े आएगा, सन्फट पता लग जाएगा, ठीके, why was many afraid of the काबुली वाला, afraid मैंने डरना, डर, डरी होई या डर्या होया, why was many afraid of the काबुली वाला, many काबुली वाला तो क्यों डरी होई सी, काबुली वाला looked very horrible, की काबुली वाला बड़ा ड्रोना दिसदा सी, एकल सी, नहीं, she had heard that काबुली वाला caught the children, एकल बिलकुल सही है, टोड़े लेसन ची देन लिखे संटेंस, उन्हें एकल स सुन रखी सी, की काबुली वाले न्याने चकलन दे हन, इस करके ओ, तो डर दी सी, उन्हें एकल लेसन ची लिखी होई है, ते ऐसी थे, ऐसी निशान लगा दिता, ठीके, अग्या अग्या अग्या, what was काबुली वाला ज नेम, काबुली वाला दा नाम की सी, मुझे लेसन लगा दिता, काओ गे चलिए, कोश्चन नमबर थ्री, why was दी काबुली वाला अरेस्टिड, अरेस्ट हन दा है बच्चे ओ, गिरफतार करना, ते अरेस्टिड गिरफतार कीता गया, काबुली वाले नू गिरफतार क्यों कीता गया, ते गल्लाइं कीती हैं, पहले लेकिने, he had stolen, उनने मिन्नी दे कार्तों पैसे चोरी कीते सी, अगल से ही है, नहीं बिल्कुल गलते, जे लेसन पड़े आवे ते सनुपता लगजेगा, he had stabbed a man, उनने एक बंदे नू चाकू मार दिता सी, जे दे कोड़ों उनने पैसे लेने सी, सो जे लेसन पड़े है, ते सनुपता है ते असी थे सही निशान लगा दिता, साड़ा कम हो गया, आओ हुन असी कोश्ट नमबर चार ते चलिए, वाए, वट डिड मिनी दे फादर, मिनी दे फादर, गिव, डिड है गया है, डिड तो बाद गिव, फरस्ट फॉर्म आईगी हमेशा, पर जवाब गिव इचा जंद ठीक है ना, पर असी जवाब ते दिरना नी, जवाब उनन गित्ते वे ने असी सही चोन करनी है, वट डिड मिनी दे फादर गिव टुदी काबुली वाला, मिनी दे पिता जी ने काबुली वाले नू की दिता, सम क्लोस और फूड, ओना ने उनू कुछ कपड़े अते खाना दिता, बिलकुल नी, किते जिकर नी हैगा, लेसन दे विच, इते ही नहीं है गल, किते, सम मनी, कुछ पैसे दितते, येस, ज़ाद उनने क्या, गो, एंड मीट यूर डॉटर, अपनी ती इनू जाके मिल, क्योंकि जेल चो आया सी, खाली आज सी, जेल च रहा कि उनने कोई क पिता जी ने काबुली वाला नू थोड़े पैसे दितते, सो सम मनी, सो इते साधा जवाब आगया, सही, एवड़ा, ठीके, आओगे चलिए, क्योंकि नूबर फाइफ, मिनी जेल फादर कुड नूट एफूड दी मिलिटरी बैंड ओन हर मैरिज, मिनी दे पिता जी, वो दी मिनी दे व्याद उत्ते, मिलिटरी बैंड दा अरेंजमेंट नहीं कर सके, वोना, कुड नट एफूड, मलकी ओदा खर्चा चलन दी समरत था नहीं सी, क्यों, बिकॉज ही एड गिवन सम बनी टूदी कावली वाला, गल सही है, अखीर च लिखे है, क्योंने, ही एड टू कट डाउन दी एक्सपेंसिस ऑन दा वेडिंग, उन्हान ने उन्हों पहे थोड़े दे देते सी, ते उन्हों को पहे कट गे, ते दूजा जवा है कि मिन्नी दे पिता जी कर दे की सी है, और नौकरी कर दे सी, या रिटायर सी, या बिजनस सी, कुछ नी सिखा, दसे नी हैगा, सो जे असी लेसन पढ़े होगे, उन जवाब ते भी हो साथ, कोई भी हो सकता है, जे जड़े बंदे ने काहनी नी पढ़ी होते कि जवाब है, पर हल तक मतलब भी नी पता लगा, जब जी सावता मतलब कीएगा, ते बच्चे और असी यदन नहीं पढ़ना, चाहे असी इंगलिश पढ़िए, चाहे फिजिक्स पढ़िए, साइन्स पढ़िए, जिजॉगर्फी पढ़िए, चाहे गुर्वानी पढ़िए, यो इते सही दा निशान लगा दिता, आओगे चलिए उन, अग्या आग्या बचो, activity number 4, put a tick, tick मने सही, और a cross काटा, against each sentence, हर वाक दे अग्ये, यहाँ टीका लगाओ, टिक लगाओ, तो यहाँ cross लगाओ, टिक किते लगाओ, जो कथन सही होएगा, cross किते लगाओ, जो गल्त होएगा, उन, केडा सही है, केडा गल्त है, किदना पता लगेगा, जे ऐसी कहाणी नू चंगी तरह पढ़ेया होएगा, चंगी तरह सुनेया होएगा, चंगी तरह समझेया होएगा, आओ देखिए, little minnie was three years old, नाजी ना, वो three years old किते जी, she was five years old, वो ते starting ची लिख है, little minnie was five years old, so इते जी काटा लगाता, रहमान वादा बिग बिग बेर्ड़ीड पठान, बिल्कुल सही होएगा, he was big, he was bearded, and he was पठान, वो वड़्डा सी, उचलमा सी, वो ते दाड़ी सी, ते वो पठान सी, अफ hang to death मनें फाहे दे दिता गया, उन्हों फांसी दे दिती गई, अगल सही है, no, बिल्कुल नहीं सही, वो ते लिखे थी, काबुली वाला was sent to prison, उन्हों जेल पे दिता गया, he was not hang to death, हो ते वापस आया सी, minnie होना देकार, जी hang to death होया होंदा, ते उन्होंने minnie देकार वापस है ना होते है, काहानी चाहत करो, soon minnie forgot her old friend, छेती ही minnie अपने पुराणे दोस्तनों पुला बैठी, forget मैंने पुलना, एक हैंने could not forget, पुलनी सगी, सो है गल्वी सड़ी, गल्थ होगी क्योंकि minnie ने उन्हों पुला दिता सी, फिर आगया minnie's father helped remain with some money, बिल्कुल सही है, जदो जेल तो छुटके आया, उन्हें respectfully salute कीता, ते वो केंदा है, दिखो मैं, बच्ची ली सौगीया, मेवे ते बदाम लेकी आया, की मैंनों मिल सकदा, जदो पिता जिने होदे क्या सिगा पी, तो फेक दी आई, कार्चे व्या चल रहा है, तदो minnie दे फादर ने होदी help कीती सी कुछ पैसे दे, नाल स्वैगल बिलकुल, सही ये असी टिका लगा देता, आओगे चलिए उन्हें, अग्या आग्या बच्चो, activity नमबर 5, ठीके, complete the following sentences, sentence देते ने बच्चो, नाल खाली स्थान है, उन परना है, पर खाली स्थान असी ताहीं परसकांगे, जे असी लेसन न मिन्नी कुट नोट लिव विदाउट चटिंग ओल दा टाइम, हर वेले बोलन तो बिना मिन्नी रही ही नी सकती सी, स्टार्टिंग ची लिखाया है, बिलकुल सही है, फिर काबली वाला एंड मिन्नी वूट सिट, काबली वाला ते मिन्नी बैठ दे, एंड चैट फर आवर्स कंटियां बदी गल्ला कर दे, एंड क्रैक जोक्स विद इच अदर एक दूजे नाल हसा ठथा कर दे, एकल सनुलहसं तो पता लग दिये, इत्थे थोड़ा जा इननने बदले आया, देर वाज टेरिबल, टेरिबल बच्चे और ड्रावना भी उन्दा है, टेरिबल उन्दा देर वाज जार देर वाज गल्ला कर दो काही कए सक दे आया, टेरिबल बड़े ऑनी है, टेरिबल होगी वो इक सोनी मुट्यार विच देरू विच वड्ड़ी होगी थी, मिनी's father had to cut down उन्वन अपने नेक्टने पर कि प्टने पर कि दीउने इक्पंस जाने क्टने पर कि द सो एज लेसन पढ़ा है तो खली सान सी पढ़ सकांगे मैं खली सान पढ़ देते ने तुसी नोट कर लो और बिना देखे एना नू फिर अपने आप रफ बुक दे विच रफ नोट दे विच परंदी कोशिश करो प्यारे बच्चियो सो एदे नाली बच्चे ओए साड़ा लेसन्स मापत होंदा है एदे विच असी एक्टिविटीज दो तिन चार पंज कर ली हैं मैं आस करदां इस वीडियो रही तो आनू एक्टिविटीज दे जरे सुलीशन्स ने चंगी तरह समझ आ गए होनगे तो तुसी डट के अगे जाके कम आएगी सो टोड़ा सारें दा बहुत बहुत अनुआद रब रखा थैंक यू वरी मच गॉड़ ब्लेस यू आल